बरत्पुर्ग के राजिन दरिण नंगर सलूजा हॉस्पिटल के पास विजिसिंग नामगे विक्ति के साथ मीलूद पार्ट मार्पिट कर्चुन ले गए हिरोंडा मोटरसाइकल साथ ही पिटितने बताएगे रात को करीब 10 बजी से दुकान आ रहा था तर पर इस गटना इस्तल पर राजिन नगर सलूजा हॉस्पिल के पास 2-3 लड़कों के हाथ दिया और मेरे साथ दूर्पार्ट मार्पिट की जिस से चोट लगने नमस्कार आज कि एक खबर से मैं करा देता हूं आपको रूबरू आप जानेंगे हुआ है क्या अक्सर बारदाते होती चलती रहती है और होने के बावजूद कुछ ऐसा नजर आया कि बारदातों के अंसार टोप उतार लो गया यह जो घाव आप देख रहे हैं यह कोई छोटा मोटा घाव नहीं है और यह एक दी हुई है यानि कि रात को यह व्यक्ति इस रोड से गुजर रहा था जो बीनाराइन गेट से सीधा घने के गेट को अटेच करता है यह रोड यहाँ पर मैं अभी सुनवाँगा पीडित की खुद की जबानी कहती है क्या आखर क्यों और आखर क्या ऐसा हुआ है जो यह है परेशान पता ना भी तुम्हार ना यह रात को दो कान से आ रहा था मैं दस बद रहे थे तेज बोलो थोड़ा दस बद रहे ते रहते रात गई घड़ जा रहा था में गोकां से आ रहा था था शोगन से मेरी को यह तिन लड़के मिले खड़ी उन्होंने होका मोगार प्रवाज चुलाए पैसे बगरा चुदा पैसे बगरा कितने थे आपकी तो बाइक का नंबर बता दीजिए बारा चौदा बारा चौदा पूरा बता दीजिए और यह जीव पॉइंट यह तो कुमेर गेट से आप किधर से आए तक चुन्द बीना रहेंगे तो कहां जा रहे थे कहां पर है आपका गर अच्छा पूलिस को सूचना कब की थी आपने अच्छा थोड़ी देर पहले तो आप जब यहां के निकल के जा रहे थे तो आपको हाथ दिया था क्या पहले पहले कैसे बोला मतलब फर्ष्ट शुरुआत कैसे होई लूट बाट की अच्छा क्या बोले थे आपका किसी से को तो मैं आपको बता देता हूँ इस समय गुर्जर चात्रावास के पास यह घटी हुई है और रात को यह अपनी दुकान से अपने घर जा रहे थे क्या नाम बताया था यह विजय नाम के ब्यक्ति और इनके साथ जो मार्क्री लूट पार्ट बदमा संद्वारा की गई है उसके बारे में थोड़ी देर पहले पुलिस को सूचना करने के बाद पुरंत मौके पर पुलिस पहुची तो मैं आपको बताऊंगा कि आए दिन आ कितने बज़े रात को रात को रात कहां से अरहा था जा रहा था तो कोई जगडा या फिर कुछ ऐसा पको नाम बार दाब पैसे करीब कितने थे कितने घटना थी तो आप अपने दुकान से आकर अपने घर जा रहे थे घटना जब घटी ठीक है नाम बता देजिए विजय सिंग आप कुछ कहना चाहेंगे सब्सक्राइब करें दुकान से घर आ रहे थे रास्ते में इनको तीन लोग ने रुखवाया पहले उसके साथ इनके साथ मार पीट की मार पीट के साथ जखमी हो गए और बाइक को ले गए पैसों को ले गए ऐसी घटना है घटती रहती है आप कुछ कहना चाहेंगे पुलिस को थोड़ी निगरानी बढ़ानी चाहिए जिससे क्या आम जंता बैवीत नाओ पुलिस की गस्त होनी चाहिए गस्त के साथ साथ यह नहीं है कि चुपा गए बाइक को लेकर चले गए